यह मैन रो 5 किलोमेटर इन इस्टील वाडर 5 किलोमेटर इन इस्टील वाडर if the speed of a current is 2.5 किलोमेटर it takes 4 hour more in upstream then downstream for the same distance the distance is तो सबसे पहले distance को मान ले थे हम लोग दी होगे तो देखें पहला केस में क्या है? distance है पहला केस में क्या है? downstream होगे? downstream होगे? downstream निमें क्या होगा? x प्लस y यानि कि 5 खें़ी 7.5 7.5 होगे? equal to मेरा upstream में क्या हो रहा है distance है upstream में क्या हो रहा है कितना upstream में x-y 5-2.5 किने को हो जाएगा upstream से downstream में कितना plus ज्यादा है 4 घंटा ज्यादा है question में given है so अब बोल रहा है distance क्या है तो यह वाला type का question को यह से ही करते है तो आप आजाएगा easily आप लोग कर देंगे healthym करेंगे 7.5 आजाएगा कितना हो जाएगा यहाँ पे d plus 4 into 7.5 30 equals to d by 2.5 यह एक ही बार में जाएगा 3 times में और यहाँ मेरा हो जाएगा 3d cross multiply करेंगे तो और यहाँ पे d plus 30 अब यह d उतर जाएगा तो कितना हो जाएगा 2d equals to 30 that implies 2 1 जा 2 2 15 जा so distance equals to 15 km option number b will be my answer okay